नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। स्टूडेंट, आज मैं ये क्वेश्चन क्लास टेंथ के मैथ की सीबीएसई बुक से लेकर के आया हूँ। ये जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर है, एक्सरसाइज 13.1 पेज नंबर 244 है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन क्या कहता है और इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है हमसे। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, कह रहा है कि a cubical block of side seven centimetre. इसका मतलब यह है कि ये जो क्यूब है ना, इसकी साइड जो है वो सेवन सेंटीमीटर दिया गया है। Is surmounted by a hemisphere. Surmounted का मतलब होता है कि इसके ऊपर एक हेमिस्फेयर रखा गया है। हेमिस्फेयर एक बाउल जैसा शेप होता है, गेंद का आधा कटा हुआ हिस्सा होता है। What is the greatest diameter of the hemisphere can we have. तो एक तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि जो हेमिस्फेयर है उसका ग्रेटेस्ट डायामीटर यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो डायामीटर है वो कितना हो सकता है। दूसरा पूछा है कि find the surface area of the solid. इस जो सॉलिड बना अब हेमिस्फेयर और क्यूब को जोड़ करके उसका surface area कितना होगा। अब स्टूडेंट यहाँ पर देखते हैं कि क्या आएगा हमारा क्वेश्चन। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखिए, मैं इस क्वेश्चन को दो तरीके से कर सकता हूँ। एक, सबसे पहले मैं जो ये क्यूब है इसका surface area find कर लूँ टोटल, और फिर ये जो हेमिस्फेयर है इसका surface area find कर लूँ। फिर वहाँ पर ये जो नीचे वाला सर्किल दिख रहा है आपको, इसका आपको अलग से फाइंड करना पड़ेगा और इसको माइनस करना पड़ेगा। किससे माइनस करना पड़ेगा? इसको माइनस करना पड़ेगा आपको क्यूब से। ऐसा क्यों है? क्योंकि अगर आप इसका कर्व surface area find करने की कोशिश करो तो मान लीजिए आप यहाँ से चल रहे हो तो आप सीधा इस कोन के ऊपर ही सरफेस पर मुड़ जाओगे ऐसे, ठीक है, यहाँ नहीं जाओगे, ठीक है। जैसे मान लो आप अपने यहाँ पर किसी क्यूब के ऊपर कटोरा रख दीजिए तो जो कटोरे का हिस्सा होता है ये सर्कुलर पार्ट वाला, वो आप टच नहीं कर पाओगे। इसीलिए हमें यह सर्किल वाला जो पोर्शन है ये माइनस करके निकालना होगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि गिवन क्या क्या है हमारे पास। गिवन, सो यहाँ पर जो गिवन है वो ये है कि जो साइड दिया गया है, देखिए क्यूब के साइड को हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं तो वो सेवन सेंटीमीटर दिया गया है। और जो ग्रेटेस्ट डायामीटर होगा, जो पहला क्वेश्चन हमसे पूछा है कि ग्रेटेस्ट डायामीटर कितना होगा, तो देखिए जितनी हमारी क्यूब की साइड है वही हमारा ग्रेटेस्ट डायामीटर हो सकता है हेमिस्फेयर का, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो यहाँ पर जो डायामीटर आएगा ग्रेटेस्ट वाला वो आएगा सेवन सेंटीमीटर और रेडियस यहाँ पर हो जाएगा सेवन बाई टू सेंटीमीटर, ठीक है, हेमिस्फेयर का। अब हम यहाँ पर जो फाइंड करेंगे surface, surface area, so for surface area of solid. तो surface area of solid जो होगा वो होगा surface area of cube, यानी कि, अ, T S A of cube minus area of circle plus surface area of, surface area को हम एस ए से रिप्रेजेंट करते हैं, surface area of hemisphere. ये मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ स्टूडेंट, आप चाहो तो पहले आप क्यूब का surface area find करो, फिर आप सर्किल, सर्किल का surface area find करो, और फिर आप जो है हेमी स्फेयर का surface area find करो। फिर पहले क्यूब के surface area से सर्किल का surface area minus करो, फिर आप जो है हेमी स्फेयर का surface area add करो। यहाँ पे मैं डायरेक्ट करूँगा तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा। तो यहाँ पर जो क्यूब का टोटल surface area होता है वो होता है six A square minus circle का जो surface area होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, और हेमी स्फेयर का जो surface area होता है वो होता है टू पाई आर स्क्वायर. आप यहाँ से देखो कि यहाँ पर दो पाई आर स्क्वायर है और यहाँ पर एक पाई आर स्क्वायर है, तो एक पाई आर स्क्वायर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो यहाँ पर बचेगा कितना, six A square plus pi R square only. अब यहाँ पर हम वैल्यू पुट कर देंगे, तो चलिए देखते हैं वैल्यू में हमें क्या पुट करना है। सिक्स इंटू सेवन का square plus twenty two upon seven into seven by two का स्क्वायर, ठीक है। सिक्स इंटू सेवन का स्क्वायर होता है हमारे पास फोर्टी नाइन प्लस अब ये twenty two upon seven, seven का स्क्वायर फोर्टी नाइन और टू का स्क्वायर होता है फोर, तो ये सेवन का स्क्वायर इससे कट जाएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, टू वन जा टू, टू टू जा फोर और टू इलेवन जा ट्वेंटी टू। फाइनली क्या बचेगा, देखिए यहाँ पे जो बचा हुआ है वो है eleven into seven upon two. इधर जो मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो सिक्स नाइन जा होता है फिफ्टी फोर, फोर राइट करेंगे फाइव कैरी, सिक्स फोर जा twenty four plus five twenty nine. Further इनको आगे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास two ninety four plus eleven seven जा seventy two by seventy seven by two. Two से यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे सबसे पहले, क्योंकि ये फ्रैक्शन के फॉर्म में, या फिर हम सेवेंटी सेवन को अलग से डिवाइड कर लेते हैं। तो वैसे आप डिवाइड कर लेना इसको इस, अ, कॉमन मेथड से, मुझ-, मैं यहाँ पर डायरेक्ट आंसर करूँगा। तो टू नाइन्टी फोर। अभी जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, कितना आ जाएगा? टू थ्री जा सिक्स। अभी यहाँ पर सेवन में से सिक्स माइनस करें, वन रिमेन होगा, सेवेंटी हो जाएगा। टू एट जा सिक्सटीन और एक रिमेन होगा तो डेसिमल लगाएंगे, टेन हो जाएगा, टू फाइव जा टेन, यानी कि कितना आ गया? थर्टी एट पॉइंट फाइव। जब हम इनको ऐड करेंगे तो इधर मैं मान लेता हूँ कि पॉइंट जीरो आगे है, तो जीरो प्लस फाइव फाइव हो जाएगा, एट और प्लस फोर ट्वेल्व हो जाएगा, टू राइट कर लेंगे, one carry, nine plus three twelve, one thirteen हो जाएगा, वन कैरी और ये थ्री हो जाएगा। अभी एक डिजिट के बाद डेसिमल है तो आप यहाँ पर एक डिजिट के बाद डेसिमल लगा दीजिए, तो ये आंसर कितना आएगा? आंसर आएगा three hundred thirty two point five. अब हमें फाइंड क्या करना है? Surface area, तो यहाँ पर जो यूनिट लगेगी वो सेंटीमीटर स्क्वायर लगेगी, ठीक है, क्योंकि जो हमारा यूनिट चल रहा है वो किस में चल रहा है? वो चल रहा है सेंटीमीटर में। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ कि इस video में आप लोगों को समझा पाया होगा। अगर ये video आप लोगों को हेल्पफुल लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसी प्रकार के वीडियोज़ लेके मिलते रहेंगे अगले video में। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।